दूर दूर टिखाएंगे वो अपना किया सम किये लेकिन आईए इस कीद को देखें कैसे इसका नोटेशन है हीरे से देखते हैं इसमें देखें क्या लग रहे हैं ये दी सी इप एट डी इसरी एट इट फिर घी एट और एट और ची फिर दी छपरा लवट के आएंगे छपरा से हम भाग के अब तो घर को लवट ना आएंगे नोन रोटी खाएंगे समही जीवन भिताएंगे दिखाएंगे दून रोटी खाएंगे समही जीवन भिताएंगे आएए इस सौंग को फिर देखें इसका शुरू में दूसरे नोट चे देखें आएए बीफ्या चे देखते हैं हर छपरा से हम भाग के अबना घर को लवट के आएंगे भाग के अबना घर को लवट के आएंगे नून रोटी खाएंगे समही जीवन भिताएंगे ठीक है नून रोटी खाएंगे समही जीवन भिताएंगे छपरा से हम भाग के अब तो घर को लवट ना आएंगे नून रोटी खाएंगे समही जीवन भिताएंगे अगर आपकी आवाज यहां से मैच करें तो यहां से बजा सकते हैं यहां से आपकी आवाज मैच करें वहां से बजा सकते हैं लेकिन यह सौंग अगर जीवन भिताएंगे तो यह अच्छा रहा गया चोकि संगीत में मुझी जीजिक ऐसा चीज है कि अगर आपकी आवाज महां तो नहीं जा रही है तो आवाज करेंख सकती है और वह चैज आपन ठीक नहीं होगा अधर आप जैसा भी देखें तो आप पोल रगता कि यहां से अगर अगर आपको कॉन्फिडेंस है कि यहां से बजा सकते हैं य सौती से फालाइट धर के पटना हम बह जाएंगे अधर ही हो दी भी जाएंगे आभी को रंगे लगाएंगे ठीक है सौती से फालाइट धर के हो दी में खागे आएंगे सौती से फालाइट धर के घर ही हम मनाएंगे भाभी को रंगे लगाएंगे ठीक है भावजी के संग रंग नाएंगे खरही जस्म मनाएंगे ठीक है दूद भात खाएंगे इस कुल पढ़े हम जाएंगे ठीक है हाँ दूद भात खाएंगे इस कुल पढ़े हम जाएंगे इस टाइप अन्मिले चाहे साइतिल अबना बहाना बनाएंगे इस टाइप अन्मिले या साइतिल अबना कोई बहाना बनाएंगे दूद रोटी खाएंगे इस कुल पढ़े हम जाएंगे ठीक है कि अधिक नहीं जाएंगे अंतलब यह क्या करना होगा दी को जिकरेंगे तीम बार दी को तीन बार चार बार किजी करेंगे तीम बार इसको दुबार इसको अगर आपको फाश्च लग रहा तो और सुलो बताते हैं अगर आपको फाश्च लग रहा तो और सुलो बताते हैं कि अगर आपको कैसा दागा आप कमेंट बाक्स में बताएए और कुछ भी परसानी हूँ आप बताएए कमेंट बाक्स में और धुर्मीजी को मैं तह दिल से सुक्रिया करता हूँ कि ये आपकी पसंद को मेरी जर्ये आगे रख रहे हैं इसकी ये मैं तहदी से सुक्रिया करता हूँ और आप तमाम दर्सकों को मेरा नमस्कार है तब तक ये दोस्तों नमस्कार